देर जुडेंड आलेडी एलक्टोस्टेटिक फोर्स हम लोग 2.4 की पिछले वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ चुके थे जिसमें की आलेडी हम लोग डायलेट्रिक मीडियम के बारिम पढ़े थे तुलिवुनिक के दियाट्री कॉंस्टेंट, przylative, Permittivity पड़े थे जो धो का रेस्यों होता है जिसमें insulator की दियाट्री कॉंस्टेंट, pure inductor के दियाट्रि कॉंस्टेंट, air का दियाट्री कॉंस्टेंटreci हम लोग SEID पढ़ लिये थे अब इसमें हम लोग कांसर्ट ये पढ़ेंगे कि अगर दो चार्ज के 20 डालेक्र कोई मीडियम लाके फिलप कर दिया जा तो वहां पर कैसे force find किया जाता है क्योंकि ऐसे धेर सारे questions मिलेंगे जहां पर कि डालेक्र की medium दे देता है तो कैसे force वहां find करता है या आज नया कांसर्ट हम लोग दखाएंगे नया आज वीडियो में और इसमें numerical question भी आज हम लोग साल करेंगे तो next इसमें है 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 हम लोग पढ़ेंगे again first in air medium between two charge two charge के बीच अगर air medium हो तो इसमें तो कोई दिकत रही है इस टाइब का concept हम लोग कुलाम सलाम में पढ़े थे यह दो charge है q1 और q2 इनके बीच air medium है free space है vacuum कह सकते हो free space कहते हो या air medium भी कह सकते हो और इनके बीच का जो separation है यह r है तो इस समय जो force होगा इनके बीच यह air medium का force होगा एफ air is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 into q1 q2 upon r square और इसका numerical value बताय गया था आपान 4 pi epsilon 0 का numerical value 9 into 10 power 9 q1 q2 upon r square यह है force का फार्मला दो चार्ज के बीच air medium के लिए है न्यूटन इसके unit होगा या तो यह attractive हो सकता है या तो electric medium between dietic medium between two charge 2 charge के बीच अगर dietic medium हो तो उस समय force कैसे इसमें देखेंगे दो चार्ज है q1 और q2 separation वही है r separation q1 q2 का separation r है इनके बीच का separation यहाँ पर r है लेकिन यहाँ पर अब air medium नहों करके कोई medium ला करके यहाँ देख रहा और यहाँ पर फिलप कर दिया जाए पूरे में एक समान रूप से यहाँ पर कोई medium ला कर फिलप कर दिया जाए तो यही काल आता है dear dietic medium अब इसके dietic constant के आऊ सकता पड़ेगा dietic constant यानि relative permittivity के आऊ सकता पड़ेगा separation अभी भी कितना है इसका r है और इस medium का यह कहलाएगा कोई medium यहाँ पर है कोई भी medium ला कर फिलप कर दिया तो यह कालाएगा dietic constant और इसका जो dietic constant होगा वो k होगा यह जो medium fill up किया गया है खास बात यहां तुम यह देखो कि जो medium fill up किया गया है पूरे सेप्रेशन में एक समान रुप से medium fill up किया है इसले को बोला जाता है होमोजीनियस medium होमोजिनियस तरीके से हाँ डाक्टिक फिलप किया गया है मीडियम फिलप किया गया है लेकिन मानलो इतने पार्ट में अलग मीडियम फिलप हो फिर थोड़े पार्ट में कोई अलग मीडियम फिलप हो फिर थोड़े पार्ट में कोई अलग मीडियम फिलप हो और वो heterogeneous medium होता है जिसमें कि अलग-अलग तरीके से अलग-अलग प्रकार का dietic medium उसमें fill up किया रहाता है तो वो भी बहुत important होता है इसी में आगे heterogeneous medium के भी concept पढ़े जाते हैं उसमें भी best अलग से question solve किया जाते हैं तो यह है homogeneous जब अलग-अलग medium fill up करोगे तो वो खालाएगा heterogeneous medium तो यह homogeneous medium है जब 2 charge के 20 को medium लाके fill up कर देते हैं तो force का value decrease हो जाता है और जब समझ सकते हैं force का value decrease कब होगा जब इस formula में इस k से क्या हो जाएगा? divide हो जाएगा इसलिए अगर यहाँ पर अगर force का हम लोग value लिखें force between 2 charge in dielectric medium is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 सब यही formula रहेगा देख रहे हो बस यहाँ k से divide हो जाता है यही धियान देना चाहिए अगर 2 charge के भी इस dielectric medium दिया है तो यहाँ case divide कर दिया करो और यहाँ जाएगा q1 q2 upon r square is equal to 9 into 10 power 9 upon k into q1 q2 upon r square अभी भी इसका जो unit होगा वो newton ही रहेगा क्यों क्योंकि k का ना कोई unit होता है ना कोई dimension होता है इसलिए इसका numerical value बस change होगा लेकिन unit जो होगा वो अभी भी newton ही रहेगा दियार तो धेगर यह भी answer newton में आएगा यह भी answer newton में आएगा बस यह धियान देना चाहिए कि अगर 2 charge के बीच कोई medium लाके flip कर दे और उसका datry constant के पता हो datry constant के बारे में पिछले वीडियो लक्षर में बताए गया था तो इसमें case से बस यहाँ पर क्या हो जाता है divide हो जाता है उसके बाद से इस formula से numerical question solve कर लिया जाता है तुम यह देख रहे हो कि यह इतना जो formula है यह इतना यह air medium वाला force है इसलिए यहाँ से तुम यह भी कह सकते हो force in dielectric medium dielectric medium में लगने वाला force is equal to यह जो है यह air medium का force है 1 upon 4 pi x alana qn q2 upon r square is equal to force in air medium upon k k से यहाँ पर divide हो जाएगा तो air medium में लगने वाले force में अगर k से divide कर दो तो dielectric medium में लगने वाला force पता चल जाता है that is f air is equal to k into f dielectric that is dielectric medium का पर्स अपां air medium का पर्स is equal to 1 upon k is equal to 1 is to k इसको इस तरह सभी लिखा जा सकता है again अब्टरोस्टेटिक फॉर्स बितुमें तो चार्स इन वेक्टर फॉर्ब दो चार्स के बिएच जो फोर्स का फार्मला होता है उसको वेक्टर फॉर्मे किस थर से लखते हैं फार्मले को वेक्टर फार्म गिस से लखें क्योंकि यह जो फार्मला हम्लों पढ़े हैं 1 upon 4 pi Xö quando one q2 upon r square यह फार्मला डियर डी scalar form है, numerical value ये क्यों बताता है अगर vector form अगर देखेंगे smooth तो उसमें direction भी आ जाएगा अगर vector form में इसको लिखेंगे तो इसलिए आओ electrostatic force between two charge वाले formula को vector form में convert करके देखते हैं कि कैसे हुए vector form में उसको लिखा जाएगा इसके लिए अगर देखा जाए अगर Q1 और Q2 दो चार्ज है ये चार्ज है Q1 और ये चार्ज है Q2 इनके बीच का separation है R तो खास बात यह है कि अगर दोनों positive charge है तो इसके दोरा इस पर लगेगा repulsion इसके दोरा लगेगा तो electrostatic force between two charge in vector form हम लोगे लिखना है तो formula को ही vector form में convert कर देना है तो दो चार्ज है Q1 Q2R separation पर तो इसके दोरा जो इस पर force लगेगा वो हमेशा जो force लगता है वो इस line के ही along force लगेगा क्योंकि ये force कभी भी ये नहीं है कि इसके दोरा इस पर लगने वाला force कोई angle बना दे या इसके दोरा लगने वाला force इस पर कोई angle बना दे जब भी ये वाला force लगाएगा तो इसके दोरा इस पर जो repulsion लगेगा इस direction लगेगा इसको बोलेंगे F इसको vector form में हम लोग को लिखना है कि कितना vector form में formula बनेगा इसके दोरा अगर इस पर force देखना है तो ये force इधर लगेगा तो जितरा force ये उस पर लगाएगा उतना ही ये force इस पर लगाएगा तो इसके दोरा इस पर लगने दोरा force अगर F को vector form में देखना है तो कैसे हम लोग vector form में इसको लिखेंगे ये concept हम लोग को यहाँ पर सिखना है तो आओ सबसे पहले हम लोग यहाँ पर force का formula लिखना है scalar form नुमेरिकली 1 upon 4 pi epsilon 0 air medium है तो यहाँ k नहीं लिखेंगे into यह हो जाएगा q1 q2 upon r square यह इसका डियर numerical value है ध्यान देना it is numerical value यह numerical value है लेकिन अगर इसको vector form में लिखना है तो vector form लिखने के लिए देख लो इसपे f vector apply करेंगे is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 into q1 q2 upon r square लिखेंगे और साथ में इसके direction को indicate करेंगे तो इसके द्वारा इसपे लगने वाला force यह direction होगा और इसके दर इसपे लगने वाला force होगा वो इस r के along होगा that is कभी भी r से हट करके कोई angle नहीं बनाएगा जब ही force लगेगा तो r के ही along होगा इसलिए इस direction में अगर इसका unit vector r cap हो तो उससे हम क्या कर दें multiply तो इसमें direction आ जाएगा और r cap indicate करता है direction of r along the force force के along जो r का direction है उसको indicate कर रहा है और जो r cap होता है तो r cap का मतलब इसका जो magnitude होगा वो 1 होगा r cap का जब magnitude 1 होगा तो इसे condition में इसे से multiply करने से इसके numerical value में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए r cap से multiply करके इसको vector form में convert कर लिया जाता है अब इसमें जा तुम देखो डियर जो r cap होता है that is unit vector is equal to ये होता है vector upon mod of vector इसको लिखते है unit vector is equal to vector upon mod of vector that is vector r upon mod of vector का मतलब इसको केवल r भी कहते है that is r vector का magnitude केवल r होगा अब ये value अगर यहां हम लोग put कर दें तो ये formula हम लोग को कुलाम सला का force का formula vector form में मिल जाता है 1 upon 4 pi epsilon not q1 q2 upon r square और r cap को हम लोग लिख देंगे into r vector upon r अब जब इसको vector form हम लोग लिखेंगे तो f vector is equal to 1 upon 4 pi epsilon not into q1 q2 upon r square into r का value हो जाएगा d r r cube into r तो ये कहलाता है कुलाम सला का electrostatic force का formula vector form में जब vector form में इसको लिखते हैं तो यहां पर देखो r square के अस्थान पर r cube आ जाता है और r इसके direction को indicate करता है यहन्न indicate करता है कि इसके दोरा लगने वाला जो force होगा इस r के ही एलांग होगा तो इसके दोरा इस पर जो लगने वाला force होगा इसके just opposite होगा इसलिए इस पर अगर force देखना है तो ये formula होगा और इसके दोरा अगर इस पर force देखना है तो force का direction चूकि just opposite हो जाएगा इसलिए यहां पर क्या लग जाएगा माइनस लग जाएगा लेकिन ये जो फार्मला है ये कुलामसला का फार्मले का कौन सा फार्म है डियर ये है वेक्टर फार्म अगर एक कुलामसला पर एक कोसन करते है जो वेक्टर के है ये कोसन साल्व होगा जिसमें कि अगर एक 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 ट्रंगल है और इस एक ट्रंगल के थ्री कॉर्नर्स पर अगर थ्री चार्जेंग है ये चार्ज है प्लस क्यू ये भी चार्ज है प्लस क्यू और ये चार्ज भी है प्लस क्यू और ये एक ट्रंगल है एक ट्रंगल है का मतलब ये सारे साइड इसके इक्वल होंगे तो यहाँ पर जो सेंटर है center पे एक Q0 अगर charge है या Q charge ही center मालो पलस Q charge है तो पुष्टा है कि center वाले charge पर कितना force लगेगा अगर उसे force find करना है तो कैसे find करेंगे तो देखो electrostatic force का कितना अच्छा question है जिसमें कि एक से अधिक charges है मलब हमेशा 2 charge के भी जो force पढ़ते थे वो concept नहीं है यहाँ पर बलकि 2 से ज़्यादा charge है पूरे system देखो 5 charge है और इस वाले charge पर क्या करना है force find करना है तो जिस charge हमको force find करना होता है बाकि सारे charges के द्वारा इस charge हम लोग force find करते हैं इसके द्वारा किसी दुसरे charge पर force हम लोग find नहीं करते हैं तो आओ इस पर कैसे हम लोग question को salve करेंगे यह देखा जाए और vector के help से ऐसे questions electrostatic force के salve होते हैं क्योंकि force is a vector quantity force vector quantity होने के कारण vector का पूरा help लेना पड़ता है तब जाकरके इसके electrostatic force के अधिक सार्जेज वाले questions होते हैं वो salve होते हैं तो यहाँ पर find करना है find out electrostatic force electrostatic force on the plus q charge placed at center of given equilateral triangle equilateral triangle के equilateral triangle का मतलब जिसके सारे side क्या हों equal हों जब सभी side equal होंगे यह सारे जो angles होंगे यह सब के सब 60 degree होंगे तो center पर लखने वाले 4 charge पर force find करना है तो इसमें कौन सा vector यूज होगा अगर यह देखा जाए तो हम लोग vector में यह formula पढ़ते हैं कि अगर दो force F1 और F2 theta degree पर applied हो किसी point पर तो इन दोनों का डियर यह resultant होता है वेक्टर का जो वेक्टर एडिशन का जो पैलोग्राम method होता है अगर उससे देखा जाए तो इन दोनों का यह resultant होता है और यह resultant find करने का formula class 11th में वेक्टर में पढ़ा जाता है root over A square plus B square plus 2AB cos theta उसी method से यहाँ पर total force देखा जाए तो root over यह जाएगा F1 square plus F2 square plus 2F1 F2 cos theta तो यहाँ पर resultant force इन दोनों का होगा root over F1 square plus F2 square plus 2F1 F2 cos theta इस vector के help से अगर दो force या दो vector theta degree पर हों तो उनका resultant find किया जाता है लेकिन अगर दो vector already 120 degree पर हों अगर दो vector तो अगर 120 degree पर होंगे तो cos 120 degree का value होता है minus 1 by 2 तो अगर यहाँ पर हम लोग देखें कि कोई दो force हैं दो vector हों F और F और यह दोनो 120 degree पर अगर हों 120 degree पर तो इनका जो resultant हम लोग find करेंगे F dash तो देखो यह कितना आएगा F dash is equal to root over यह आजाएगा F square plus F square plus 2F into F into cos 120 degree is equal to root over F square plus F square plus 2F into F का मतलब F square और cos 120 का value होता है minus 1 by 2 2 से 2 cancel हो जाएगा तो आजाएगा root over F square plus F square minus F square और F square plus F square cancel हो के देखो यह कितना आगया F आगया तो अगर दो vector उनका अगर numerical value अगर same हो और दोनों अगर 120 degree पर अगर हों तो उनका resultant F dash के value देखो इसी force के ही देखो equal आता है यहाँ 10 newton और 10 newton अगर है तो ऐसे में इनका जो resultant होगा 10 और 10 newton का 120 degree पर 10 ही होगा तो F और F का resultant कितना होगा F होगा 50 newton और 50 newton के दो force अगर 120 degree पर applied हों तो उनका resultant 50 newton ही होता है यह vector का बहुत important concept है कि अगर दो vector same magnitude के 120 degree पर हों तो उनका resultant उसी के equal होता है जितना वो individual vector होता है यह concept electricity force में problem solving में बहुत ही ज़्यादा help करता है और इस concept का यहाँपर हम लोग क्या करते हैं follow करते हैं और center वाले charge पर हम लोग force देखते हैं तो जब देर center वाले charge पर हम लोग force देखेंगे तो इसको यहाँपर मिला देंगे इसको यहाँ से मिला देंगे और इसको यहाँ से मिला देंगे अब अगर हम लोग force का direction देखें तो इस charge के द्वारा इस charge पर जो लगने वाला force होगा चुकि यह positive है यह भी positive है तो इसके द्वारा इसपर repulsion लगेगा तो यह direction हो गया देखो repulsion का इस पे दो को force लगेगा इस तरह से यह repulsion का force जिसको F कहेंगे फिर इस charge के दोरा इस charge पे भी repulsion का force लगेगा तो यह इधर F हो जाएगा इस charge के दोरा इस charge के दोरा इस charge पे जो force लगेगा वो भी repulsion का ही force लगेगा इसको भी F हम लोग कहेंगे तो चार्ज पर total 3 forces लगेंगे क्योंकि इसके अलावा total 3 charges इसमें हैं अब इसमें इसमें ये confused होता है कि इस charge के दवारा हमने इस पर तो force दिखाया लेकिन इसके द्वारा हम लोग इस पर फोर्स नहीं दिखाए बिल्कुल ऐसा होता है फोर्स सब आपस में लगा रहे हैं लेकिन जिस चार्ज पर फोर्स देखा जाता है उसका एकदम से हाथ और पैर बांद दिया जाता है जिससे कि वह किसी दूसरे पर फोर्स न लगा सके बाकी के दूसरे पर फोर्स देखा जाता है और वेक्टर के हल्प से रेजलिटेंट फाइंड करके फोर्स फाइंड कर लिया जाता है इसलिए जिस पर फोर्स पूछ रहा है फोर्स के वह उसी पर अपलाई करना है बाकि इसी दूसरे पर force apply नहीं करना है जबकि ये भी इस पर force लगा रहा है ये भी इस पर force लगा रहा है लेकिन force हमको इस पर नहीं देखना है इस पर नहीं देखना है center वाले charge पर force देखना है इसलिए इसके द्वारा repulsion इसके द्वारा इस पर repulsion और इसके अधर इस पर repulse तो तर्ल के फोर्सेस इसपे लग रहा है अब अगर इस चार्च को अगर बाहर हमो निकाल ले यहाँ पर प्लस क्यूज चार्ज अगर बाहर निकाल ले तो टोटल अगर देखा जाए तो इस पर थ्री फोर्सेस लग रहा है एक f इधर लग रहा है, एक f इधर applied है, और एक f इधर applied है, और ये total angle equal होंगे, तो ये angle होगा total 120 degree, और ये angle भी होगा 120 degree, ये angle भी होगा 120 degree, और अभी हमनों सीखें हैं vector में, कि अगर दो force 120 degree पर हो, तो उसका resultant इसी के equal होगा, तो इन दोनों का resultant 120 degree पे f ही आएगा, इसलिए इन दोनों का resultant हम इस direction में दिखा देंगे, जो कितना होगा, f होगा, अब इसकी, इस force की, और इस force की कहानी finish हो गई, क्योंकि इन दोनों का, ये क्या है, resultant है, तो इस point पर, center पर, अब एक ये force बचा, और ये force बचा, दोनों dear equal और opposite, cancel out हो जाएंगे, और center वाले charge पर जो center पर charge रखा है, उस पर total force, f-f मिलके कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, ये question, NCRT का question है, NCRT में example ये question दिया है, एकदम simple question, थोड़ा vector के help से, ये question देखों होने, साल कर लिया, NCRT का question है, कि अगर three charges, एक किलेटर triangle के, तीनों कारणे पर गर रखे गए हैं, same magnitude के, और एक charge उसके center पर रखा गया है, तो center पर लगने वाला total force, 0 हो जाता है, जिसमें कि ये concert देखो, use किया जाता है, और ये concert किया है, कि जिस charge पर force पूछ है, उसी पर सबके द्वारा force लगाना चाहिए, उसके द्वारा किसी दूसरे charge पर force applied नहीं करना चाहिए, अगर एसा कर दोगे, फिर question solve नहीं कर पाओगे, यही विसेज ध्यान देना है, जितने charges हो, इसके question तुम असानी से solve कर सकते हो, एक square वाला question आता है, जिसके four corner पर four charge रख देता है, उसके बास एक center पर charge रख करके उसके force पूछता है, या four corner पर charge रख करके, और किसी एक corner पर force find कराता है, hexagon वाले question आते हैं, यह सारी question इस method से क्या होते हैं, साल हो जाते हैं, और next question हम देखते हैं, यह भी एक equilitated triangle है, three corners है, A, B and C, यहाँ पर जो charge है वो 100 ESU का charge है, यहाँ जो charge है यह minus 100 ESU का charge है, और यहाँ पर जो charge है plus 50 ESU का charge है, और यह जितने side हैं, यह सब 10 centimeter के sides हैं, 10 centimeter के side, तो इस पर force पूश रहा है, 50 ESU वाले charge पर देखो force पूश रहा है, find, find electrostatic force on the 50 ESU charge, जो 50 ESU का charge है, उस पर इस तो को force find करना है, और एक खास बात देख लो question में, charge किस में दिया है, ESU में, distance किस में दिया है, side centimeter में, बताओ यह question MKS में दिया है, कि CGS में, तो clear हो गया है, तो question CGS में दिया है, तो जो answer आएगा, वो newton में नहीं, answer dyne में आएगा, क्योंकि CGS में जो force का unit होता है, वो क्या होता है, dyne होता है, जिसके help से हम देखें, तो यह असपस दिखाई दिया है, तो question CGS में है, जब CGS में तो solve करोगे, तो answer CGS में भी आ जाएगा, कहीं कहीं, कहीं उसको MKS में convert करने के आओ सकता ही नहीं है, last में हाँ, अगर newton answer पूछ रहा है, तो dyne तुम answer fine कर लो, last में उसको newton में convert कर दो, उसमें कोई दिकत नहीं है, क्योंकि newton को dyne में convert करना सबको आता है, तो simple rhythm concept है, तो आओ समझो यहाँ पर force किस पर पूछ रहा है, 50 SU पर force पूछ रहा है, तो इसके द्वारा और इसके द्वारा dears पर force हम लोग देखेंगे, तो हमने बताया ना, कि जिस पर force पूछ है, उसके द्वारा force नहीं लगाए जाता, बलकि इसको ढख लो, जो charge दिया, उसको ढख लो, जितने charge और दिखाई दे रहे हैं, इनके द्वारा तुम इस पर force देखो, तो ये भी इस पर force लगाएगा, और ये भी इस पर force लगाएगा, इन्हें उस चास पर total दो force लगेंगे, और दोनों force का direction दिखा करके, vector के help से question को solve करने का हम लोग प्रियास करेंगे, तो आप देखो, सबनों ध्यान दो इधर, इसके द्वारा अगर इस पर force देखेंगे, तो ये लगेगा dear repulsion का force, इसके द्वारा इस पर force देखेंगे, तो ये minus है, ये plus है, तो ये minus इस plus को क्या करेगा, attract, इसलिए इसके द्वारा लगेगा attraction, और इसके दोरा क्या लगेगा रिपल्सन बस दो फोर्स दिखाई दे रहा है दोनों का रिजटेंट हम लोग फाइंड कर लेंगे आव फिर से धियान दो यह डियर पाजिटीव और यह भी डियर पाजिटीव तो जब दोनों पाजिटीव पाजिटीव हैं तो positive positive का क्या करेगा repulsion, जो repulsion करेगा तो इस direction में यह force लगाएगा और यह force कौं लगाएगा A लगाएगा C पर इसलिए A के दोरा C पर लगना फोर्स का हुम लोग FA कहलेंगे, उसके बासे B के दोरा C पर लगना फोर्स यह minus है, यह plus है तो minus वाला plus का क्या करेगा attraction तो इधर हम लोग force B के द्वारा देख लेंगे FB, फिर दोनों का हम लोग क्या find कर लेंगे resultant, और resultant कैसे find करेंगे वो बात में देखेंगे, पहले हम लोग FB का value find करें, तो FB का मतलब इसके द्वारा इस पर लगने होता, 4 pi, सीज़स में 4 pi नहीं होता that is 1 upon 4 pi एक सालानाट नहीं होता और आसान हो गया, only Q1, Q2 upon R square तो Q1, Q2 upon R square, तो Q1 का value 100 into 50 upon R square, यानि 10 का square is 100 100 से 100, cancel, is equal to 50, 9 का ये force आ गया इसके दर से लगनाना force हो गया, 59 अब FB का value हम लोग find करें, FB तो हो जाएगा Q1 into Q2 Q2, minus 100 नहीं, 100 लिखेंगे क्योंकि कुलाम्सलाक की फामले में Q1 और Q2 का magnitude लिखा जाता है, वो plus minus कहीं कोई मतलब नहीं है यह minus और plus है, तो बस इसे attraction इंडिकेट हो रहा है direction के लिए हो रहा है, लेकिन नुमेरिकली साल करते समय minus नहीं करके क्यों 100 ही रखेंगे upon 10 का square, that is 100 100 से 100 यहाँ पर cancel हो गया is equal to आ गया, 59 यह भी 59 आ गया, 100 से 100 to cancel, that is 50 और 50 अब अगर देखा जाए, तो यह 59 आ गया force, यह भी आ गया 59, लेकिन यह angle होगा कितना, 60 degree, क्योंकि equal to triangle है, तो इसके इस angle 60 degree होंगे, तो यह 60 degree होगा, तो यह जो बचेगा, यह 120 degree का angle बनाएगा, अब तुमने अभी पढ़ा था वेक्थर में, कि अगर दो force, same magnitude के हों, और दोनों 120 degree पर हों, तो resultant सीधे सीधे उसी के परापर होता है, इसलिए 59 और 59 का 120 degree पर resultant, 50 ही होगा, अब साल करने का हो सकता ही नहीं है, तो इसका हम लोग लिखे लएंगे dear magnitude, that is resultant, यह धर resultant बनेगा, इस पर net force का तो सीधे लगने वाला, net force, 59 ही होगा, क्योंकि यह दोनों 50-50 हैं, और दोनों 120 degree पर हैं, इसलिए सीपे लखने वाला, total force, यह जाएगा 50, 59 अच्च्च्च्चे लोगा 1, 50 ही हों again कुलामसला जो हम लोग पढ़े थे तो एक बात हमने उसमें नाम लिया था कि जो कुलामसला होता है inverse square law ये point charge के लिए ही केवल valid होता है तो आओ देखते हैं क्यों ये केवल point charge के लिए ही valid होता है तो जैसे हम लोग अगर दो point charge यहां पर मानते हैं point charge के मलब जिसका जो size हो वो negligible हो तो दो point charge है q1 और q2 r separation पर तो इनके भी से लगने वाला जो force होता है f ये होता है 1 upon 4 pi epsilon not q1 q2 upon r square इतना force होता है according to कुलामसला और ये सब कौन से charge है q1 and q2 are point charge ये दोनो point charge है इसके लिए दोको कुलामसला apply कर लो कहीं कोई दिकत यहां पर नहीं है लेकिन अब अगर हम बात करते हैं second q1 q2 को point charge ना मानके यहां पर अगर sphere मान लिया जाए कि ये spherical body है और ये एक spherical body है तो इसके लिए ये कुलामसला valid नहीं रहेगा इसमें जो force लगेगा इससे find करोगे और actual force देखोगे तो दोनो different आएंगे ये ये इसा क्यों होगा जैसे यहां पर अगर हम लोग चार्ज मान लें q1 इस पर pipe charge total q1 मान लें और इस पर pipe charge हम लोग q2 मान लें उस पर charge q1 और इस पर charge मान लें dier q2 ति हो गया q1 और ये हो गया q2 और ये point charge नहीं है बलकि ये sphere है और ये भी point charge नहीं है ये sphere है इनके center से जो center की beast की दूरी है वो dear r है ये हो गया r ये दोन हो गया sphere q1 charge और q2 charge तो यहाँ पर अगर हो लो force निकालें तो जो actual force लगेगा इस आले formula से force निकालेंगे तो उससे different आएगा क्यों different आता है क्योंकि तुम देख लो इस पर भी positive charge है इस पर भी positive charge है तो ये charge जब आपस में repulsion होंगे तो ये positive जो charge होंगे वो इधर shift हो जाएंगे इधर के positive charge इधर shift हो जाएंगे तो shift होने के कारण ये charge as इधर इनकी concentration इधर बढ़ जाएगी ये charge repulsion होने के कारण इधर concentration charge का बढ़ जाएगा इधर वाले positive charge का concentration देखें तो इधर charge का concentration बढ़ जाएगा तो concentration charge का बढ़ जो जाएगा repulsion होने के कारण इन charges के beast का जो effective separation होगा effective separation वो इस वाले separation से थोड़ा ज्यादा हो जाएगा जब effective separation बढ़ जाएगा तो उनके बीच लेगने वाला जो force होगा अगर इस वाली फार्मले से देखा जाया तो उसके रिस्पेक्ट में force थोड़ा सा कम हो जाएगा लेकिन point charge में जो charge का repulsion होता है तो उनके जो charges धोदर नहीं जाते क्योंकि उनकी size negligible होती है लेकिन यहाँ पर जो कि size negligible नहीं है इसलिए charges क्या होते हैं repulsion कर जाते हैं और अपने position से थोड़ा सा दूर हट जाते हैं जिससे कि इनके बीच का effective separation जो होता है वो change हो जाता है इसलिए यहाँ पर कुलाम्सला से जो force आता है उससे force थोड़ा कम हो जाता है इसलिए कहा जाता है कि electrostatic force between two charges are valid for only point charge क्यों point charge के लिए डियर यह valid होता है तो यह point charge नहीं था यह charges डियर is spherical थे यहाँ का जो answer आएगा वो कुलाम्सला अले से थोड़ा सा different answer आता है क्योंकि कुलाम्सला यहाँ पर valid ही नहीं है तो यहाँ का जो force होगा यह होगा one upon four pi epsilon not into q1 q2 upon r square लेकिन डियर यहाँ equal नहीं कहेंगे क्योंकि यह separation actual देखा जाए तो थोड़ा सा बढ़ेगा क्योंकि यह charge इधर shift होंगे इधर के charge इधर shift होंगे इसलिए जो force लगेगा कुलाम्सला वाले force से थोड़ा कम force यह आएगा इसे ऐसे थर्ड concept देखें यह book में question दिया है कि दो spherical bodies पर charge दे करके अपर पूश रहा है कि बताओ इसमें force कितना लगेगा तो एक answer में equal करके दे दिया है एक answer में more than करके दे दिया है एक answer में less than करके दे दिया है तो यह answer देखें इसका correct answer है क्योंकि यह point charge के लिए valid होता है यह point charge नहीं है charges यहाँ पर repulsion के द्वारा दूर हो जाएंगे लेकिन अगर यही charge spherical body पर charge और यह spherical body पर charge अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर positive charge हो यह charge हो Q1 लेकिन इस पर कैसा charge हो negative यह charge हो Q2 इनके बीच का जो separation है यह separation हो R तो ऐसे में यहाँ जो force लगेगा चोकि यह plus है और यह minus है आप इसमें attract होंगे जो attract होंगे तो यहाँ पर plus charge की संख्या बढ़ जाएगी यहाँ पर minus charge की संख्या बढ़ जाएगी जिसे इनके बीच का effective suppression कम हो जाएगा और effective suppression कम हो जाएगा तो force का value को लाम सलावाले formula से दे 4 pi epsilon not q1 q2 upon r square यह force का formula यहाँ डबल अप होगा इसलिए कहा जाता है कि कोलाम सलावा is very far point charge तो जो तुमको maximum question मिलेंगे point charge वाले मिलेंगे लेकिन आओ हम लोग एगए इसा example पढ़ते हैं और जो ऐसा example होगा जो कि point charge नहीं होगा और point charge अगर नहीं होगा तो कैसे उसको हम जाए लेकिशा हरे गाए हुआ हाई है हाँ हो पस्यास कर दो कर कि आकार भी में अबर जैसेए को शाल करें इस कांस्ट्ट पर जैसे यहाँ पर point charge ना देकर के line charge दिया हो बलब charge एक rod पे uniformly distributed है देख रहे हो यह rod है अब पूरे length पर जो charge है uniformly distributed है और यह charge है total Q और यह एक rod है rod है मतलब यह point charge नहीं यह है line charge it is line charge और इसका जो length है वो है L और यहाँ पर एक point charge अलग से दे दिया है यह small Q charge यह point charge दिया है और यहाँ से यहाँ तक का जो distance है दियर यह L है यह distance है L और यह है point charge तो कुस्टन कह रहा है फाइंड आउट फाइंड आउट इलेक्ट्रो स्टैटिक फोर्स बिट्वेंड बिट्वेंड इलेक्ट्रो स्टैटिक फोर्स बिट्वेंड गिवेंड गिवेंड प्वाइंड चार्ज प्वाइंड लाइंड चार्ज प्वाइंड चार्ज और लाइंड चार्ज के बीच फोर्स फूस रहा है अब देखलो यहां पर यह हम लोग अब ध्यान देना है कि यह तो हो गया point charge लेकिन यह तो point charge नहीं नहीं है अब यहां पर direct तुम कुलाम सला अपला ही नहीं कर सकते हो अब आरा समझा है यहां पर वाइला point charge वाइला काईसे अपला ही किया जाता है अब यह नहीं कि तुम बिना ध्यान दिये फ़र्स लिख दोगे कि 1 upon 4 5 7 8 Q into Q upon 2 L का स्क्वार ऐसा नहीं होगा क्योंकि यह dear तो point charge है लेकिन वो क्या है line charge है इसलिए अब direct कुलाम सला से question solve नहीं होगा तो ऐसे जो questions होते हैं यह question normal question नहीं कहलाते हैं यह question थोड़े मयाबी होते हैं मयाबी राच्छास कहलाते हैं और ऐसे questions को solve करने के लिए ब्रह मास्तर क्या हो सकता होता है ब्रह मास्तर क्या हो सकता होता है का मतलब integration क्या हो सकता होता है यह integration का सब को पता है कि dear symbol होता है और integration का symbol ही कुछ इश्चेप का होता है जो बड़ा मास्तर के जैसे होता है इसका मतलब ऐसे question को साल करने के लिए कुछ न करो integrate करके question को साल कर लो तो ये समझ में आना चाहिए कि अखर integration के आऊ सकता क्यों पढ़ रहा है तो दुश्यान जब इसे question आता है कि क्या करें, कि अखर क्यों integrate करें, तो समझ में आ रहा है कि यहाँ कुलामसला valid नहीं है जो कुलामसला valid नहीं है तो integration का help लेना होगा, इसके लिए कुलामसला apply करने, लाइक इसको पहले बना लिया जाएगा, ये तो point charge है, लेकिन ये तो line charge है, इसलिए डियर इसपे value आ जाएगा, तो क्या करेंगे बताओ इस पर, हम लोग एक elementary charge यहाँ पर cut करेंगे, very small charge DQDR इसपे cut किया जाएगा it is DQ charge और कितने thickness का, DX thickness का charge इसपे cut करेंगे DX, अब ये जो very small charge है, very small charge is also point charge, अब ये बन गया point charge, और ये भी हो गया point charge, इन दोनों के भी सब हम लोग columns law apply कर लेंगे, यानि columns law apply करने के लिए इसपे DQ charge cut किया जाता है, ये ध्याँ देना है तो point charge को बना लिया, ये भी point charge है और ये मान लिया, कि यहाँ से यहाँ तक ये जो separation है, ये separation है, डियर, X ये separation यहाँ से यहाँ तक X है, लोग इस वाले charge से, ये जो elementary charge cut किया गया है, वो already X distance पर है तो दखो L fix है L fix है, ये दोनों constant है लेकिन ये X जो है, ये variable है, और X का limit चलेगा, वो कहां से कहां तक चलेगा तो तुमको इसके दोरा force इस पर देखना है, तो force find करके और यहाँ से यहाँ तक पूरे length के लिए integrate करना होगा, तो X का जो lower limit होगा, वो कितना होगा L, और X को आगे तक बढ़ाते जाओ, तो X का जो upper limit होगा, वो असपास दिखाए ज़रा है कितना 2L, इसका मतलब X का limit बनेगा, वो L से 2L तक उसकी limit बनेगी और integrate करके question को solve कर लेंगे, जब limit apply करता है integration पर तो उसको definite integration कहा जाता है, जिसमें last में upper limit minus lower limit apply करके तब जाके question को solve किया जाता है तो इसमें समझ में आया, dq charge क्यों कट किया, dq charge कट किया, इसमें point charge बनाने के लिए जो elementary charge कहा लाता है ये charge point charge है, dq charge भी बन गया point charge, इनके 20 हम कुलाम सलाँ apply कर देंगे उसके बाद से पूरे length के लिए integrate कर देंगे और आम से force का value हम लो find कर सकते हैं तो इसको solve करने के लिए सबसे पहले dq का value find करता है dq का value find करना में incident परसान हो जाता है कि dq आखिर find कैसे होगा तो dq find करना एकदम आसान होता है जो dq है वो कितने length का charge है dx length का charge है तो हम लोग पहले find कर लेते हैं कि पूरे rod पर, पूरे line charge पर इस पर जो charge है उसके per unit length पर कितना charge है अगर per unit length का charge पता चल गया तो जितने thickness का चाहो उतने thickness का तुम charge क्या कर सकते हो find कर सकते हो तो बताओ पूरे rod पर जो charge है वो कितना है q rod का length कितना है l तो q में l से divide कर दिया तो उसको बोलेंगे charge per unit length per unit length पर charge अगर तुमको पता चल गया अब जितने thickness का चाहो charge तुम find करो तो अब कितने thickness का charge देखना है dx thickness का तो देख लोग, dx से multiply कर दिया तो ये dx thickness पर कितना charge है ये dq charge पता चल गया और ये elementary charge है और ये behave करेगा कौन सा charge की तरह अब ये point charge की तरह behave करेगा that is dq is equal to charge per unit length into जितने thickness का तुमको charge चाहिए dx से क्या कर दिया multiply अब ये दोनों charge हमने कितने separation पर माना है x separation पर माना है तो इन दोनों के 20 हम लोग force find कर ले इन दोनों के 20 जो force होगा d or वो df force होगा कुलामसला अब हम लोग apply कर ले 1 upon 4 pi epsilon naught q into upon यहां से यहां तक का separation x square small force df q upon 4 pi epsilon naught into dq का वैलू q upon l dx into 1 upon x square that is df is equal to q q upon 4 pi epsilon naught l in bracket 1 upon x square dx अब इंडिगेट कर लें दोनों तरफ तो टोटल फोर्स आ जाएगा जो constant integration से बाहर आ जाएगा q q upon 4 pi epsilon naught l और यहां integration का symbol अपलाई कर दिया 1 upon x square को x power minus 2 कह दिया यहां dx आ गया और limit अगर x का अपलाई किया जाए तो x का जो lower limit होगा वह सपस देखो l दिखाई दे रहा है और x बढ़ते बढ़ते कहां तक जाएगा 2l तक इसलिए x की limit जो होगी वह होगी l2 2l यह x की limit हो जाएगी अब कुछ नहीं करना है बस इसको integrate कर देना है और integrate करके limit अपलाई कर देना है question अब आसानी से साल हो जाएगा तो जैसे हम लोग integration में सिखते हैं formula यह पढ़ते है x power n dx का integration x power n plus 1 upon n plus 1 integration का यह formula होता है तो यहाँ पर तुम देखो integration किसका करना है x power minus 2 का integration करना है तो यहाँ पर हो जाएगा x power minus 2 plus 1 upon minus 2 plus 1 that is x power minus 1 upon minus 1 is called to minus 1 upon x यह integration देखो इसका होगा x power minus 2 का integration minus 1 upon x इतने का integration minus 1 upon x integration हो जाएगा जो इसको अपलाई कर दे हाँ पर और df का integration हो जाएगा f total force f is equal to q q upon 4 pi x alumnaat l x power minus 2 का integration minus 1 upon x l2 that is f is equal to 2 2 L यहाँ गया f is equal to minus q q upon 4 pi x alumnaat l यह minus हमने इधर कर दिया इस पर limit apply कर दिया तो अपर लिमेट तो अपर लिमेट x का असान पर 2 L 1 upon 2 L minus lower limit minus lower limit 1 upon L that is f is equal to minus q q upon 4 pi x alumnaat l in bracket इसको सालो करेंगे तिया आजाएगा minus 1 upon 2 L और 1 upon L कामन हो गया half minus 1 that is minus half minus 1 upon 2 ला ला गया अब minus minus मिलके plus that is f is equal to minus minus plus हो गया तो आगया q q upon 4 2 is a 8 pi x alumnaat L into L is L square ये force आएगा तो इस question से already हम ये बतलाना चाहिए कि एक question मिदे को साल हो गया और इस question से ये भी idea लगा कि electrostatic force that is coulomb's inverse square law is valid for point charge only जिसमें कि यहाँ पर point charge दिया है लेकिन ये line charge दिया है इसलिए इस line charge में हमने point charge cut कर लिया जिसको elementary charge dq कहते हैं और इन दोनों पर अब हमने देखो coulomb's law apply कर लिया यहाँ पर और coulomb's law apply करने के बाद से हमने यहाँ से यहाँ तो कुसको integrate कर दिया और जो कितना आसानी से questions साल हो गया अब थोड़ा सा integration यह थोड़ा आना चाहिए तो जो class 12th student है यह जो IT PMT exam दे रहे हैं NEET exam दे रहे हैं IT exam दे रहे हैं उनको इतना integration आता है यह आराम से इसको integrate कर सकते हैं तो इस प्रकार के जो questions होते हैं मया भी questions कहलाते हैं मया भी राश्यस कहलाते हैं जो बड़ा master से धरासाई होते हैं that is integration से salve होते हैं तो यह point charge बना करके तब जाके question को क्या किया गया salve किया गया तो यह सब को ध्यान देना है आज की आज का lecture यहीं तक थोड़े थोड़े पार्ट में डाटिक फिलप करेंगे जिसको homogeneous नहीं डियर तब उसको कहेंगे heterogeneous medium उभी बहुत important question होते हैं जिसमें dietric medium एक बड़ाबर फिलप ना करके अलग-अलग dietric medium उसमें फिलप किये जाते हैं ठीक है मैंने से solutions पढ़ाई करते रहें ओके